तो किस तरीके से आप DeepSeek का यूज़ कर कर एक टूल वेबसाइट क्रिएट कर कर मनी मेक कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, DeepSeek के माध्यम से टूल वेबसाइट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको यह डिसाइड करना है कि आप किस टॉपिक के ऊपर अपनी टूल वेबसाइट क्रिएट करना चाहते हैं। एंड टूल वेबसाइट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको इस बात के ऊपर ध्यान देना है कि आपको यहाँ पर एक ऐसा टॉपिक फाइंड करना है जिसके ऊपर बहुत ही कम कंपटीशन हो और मार्केट के अंदर उसकी डिमांड सबसे ज़्यादा हो, तभी आप यहाँ पर टूल वेबसाइट के माध्यम से अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप कीवर्ड रिसर्च टूल्स का यूज़ करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो आप यहाँ पर DeepSeek के माध्यम से भी ट्रेंडिंग टॉपिक्स को फाइंड कर सकते हैं जिनके ऊपर आप अपनी टूल वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं। तो ट्रेंडिंग टॉपिक को फाइंड करने के लिए सबसे पहले आपको DeepSeek के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। और अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं ऑलरेडी मैं आपको अपनी प्रीवियस वीडियोस के अंदर बता चुका हूँ, तो आप हमारी प्रीवियस वीडियोस को देख लें, वहाँ से आपको DeepSeek के ऊपर कैसे अकाउंट क्रिएट करना है उसकी जानकारी मिल जाएगी। जैसे आप DeepSeek के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लें, उसके बाद आपको इसके होम पेज के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा स्टार्ट नाउ का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब हमें यहाँ पर ट्रेंडिंग टॉपिक चाहिए जिसके ऊपर हम अपनी टूल वेबसाइट क्रिएट करने वाले हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पर आना है, मैसेज इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप से प्रॉम्प्ट टाइप करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है, मैं एक टूल वेबसाइट बनाना चाहता हूँ जो गूगल के ऊपर ईजिली रैंक कर जाए, तो हमें यहाँ पर टॉप ट्रेंडिंग आइडियाज़ दो। तो DeepSeek ने यहाँ पर अच्छे से हमारी प्रॉम्प्ट को एनालाइज किया है और उसके बाद हमें यहाँ पर कुछ आइडियाज़ दे दिए हैं। जैसे कि पहला आइडिया यहाँ पर क्या दिया है, एआई पावर टूल्स, जिसके अंदर आप एआई कंटेंट जनरेटर बना सकते हो, एआई इमेज जनरेटर बना सकते हो, एआई वॉइस जनरेटर बना सकते हो, या फिर आप यहाँ पर एआई कोड असिस्टेंट क्रिएट कर सकते हो। दूसरा टॉपिक आपको यहाँ पर दिया है एसईओ और डिजिटल मार्केटिंग टूल्स, जिसके अंदर आप इन टॉपिक्स के ऊपर वर्क कर सकते हो। प्रोडक्टिविटी और बिजनेस के अंदर आप इन टॉपिक्स के ऊपर अपनी टूल वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो। एजुकेशन और लर्निंग के अंदर आप इन टॉपिक्स के ऊपर अपनी वेबसाइट बना सकते हो। उसके अलावा भी आपको यहाँ पर बहुत सारे आइडियाज़ दिए हैं जिनके ऊपर आप अपनी टूल वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं। तो ऑलरेडी मैंने यहाँ पर डीप एनालाइज किया है और उसके बाद मैंने यहाँ पर एक टॉपिक फाइंड किया है जिसके ऊपर हम अपनी टूल वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं। तो टॉपिक का नाम क्या है, LIC maturity calculator. तो इसी के ऊपर हम अपनी टूल वेबसाइट क्रिएट करने वाले हैं।
अगर हम इस कीवर्ड के वॉल्यूम की बात करें तो आपको यहाँ पर साफ दिखाई दे रहा है, इस कीवर्ड के ऊपर आपको यहाँ पर इंडिया से ही 12,000 तक का ट्रैफिक मिल जाता है। उसके अलावा भी आपको यहाँ पर बहुत सारे कीवर्ड्स मिल जाते हैं जिनके ऊपर भी आपको यहाँ पर ट्रैफिक दिखाई दे रहा होगा। अगर हम यहाँ पर L I C calculator maturity amount के कीवर्ड के ऊपर वर्क करते हैं, इसके ऊपर अपनी टूल वेबसाइट बनाते हैं, तो यहाँ से भी हमें 12,000 का ट्रैफिक मिल जाएगा। इस वाले कीवर्ड पर वर्क करेंगे तो 12,000 का ट्रैफिक मिलेगा। जीवन सरल मैच्योरिटी कैलकुलेटर, अगर इस कीवर्ड के ऊपर टूल वेबसाइट बनाते हैं तो 4400 का ट्रैफिक मिल जाएगा। और भी कीवर्ड्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे जिनके ऊपर आप अपनी वेबसाइट बना सकते हैं। अब आपको यहाँ पर यह डिसाइड करना है कि आप किस कीवर्ड के ऊपर वर्क करना चाहते हैं। अगर हम इस कीवर्ड के डिफ़िकल्टी की बात करें तो यहाँ पर आपको पहली वेबसाइट दिखाई दे रही है जिसका डी यहाँ पर 1 है। कहने का मतलब क्या है, डी इसका ओनली 1 है, मीन्स न्यू वेबसाइट है और कोई भी बैकलिंक इसके ऊपर नहीं बन रही है। फिर भी वेबसाइट यहाँ पर क्या कर रही है, नंबर 1 पर रैंक कर रही है। दूसरी वेबसाइट के डी यहाँ पर 4 है, यह भी एक बहुत ही वीक वेबसाइट है जो कि यहाँ पर इस कीवर्ड पे रैंक कर रही है। कहने का मतलब क्या है, अगर आप इस कीवर्ड के ऊपर वर्क करते हैं, छोटी मोटी बैकलिंक्स बना लेते हैं, तो इजीली आप यहाँ पर इस कीवर्ड पे अपनी वेबसाइट को गूगल के ऊपर रैंक कर सकते हैं और इतना ट्रैफिक प्राप्त कर सकते हैं। तो सिंपली हम यहाँ पर इसी कीवर्ड पर वर्क करने वाले हैं, इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर अपनी टूल वेबसाइट क्रिएट करने वाले हैं। तो टूल वेबसाइट क्रिएट करने के लिए अगेन हम यहाँ पर DeepSeek का यूज़ करेंगे। तो अगेन आपको DeepSeek के ऊपर आना है। पहले मैं यहाँ पर थोड़ा सा वेबसाइट का इंटरफेस चेक कर लेता हूँ कि वेबसाइट के अंदर कैलकुलेटर कैसे वर्क कर रहा है और क्या-क्या फीचर्स को यूज़ किया गया है। उन्हीं का यूज़ कर कर हम यहाँ पर अपनी टूल वेबसाइट बनाएंगे। तो मैं यहाँ पर इस वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ एंड यहाँ पर आप इस वेबसाइट का इंटरफेस देख सकते हैं। बहुत ही सिंपल सी वेबसाइट है जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। एंड यहाँ पर इसने सेलेक्ट एल आई सी प्लान्स का एक छोटा सा फोल्डर बनाया है जिसके अंदर आप अपने प्लान्स को चूज़ कर सकते हैं, एज वगैरह डाल सकते हैं, पॉलिसी टर्म को चूज़ कर सकते हैं, सम एश्योर्ड डाल सकते हैं, बेनिफिट वगैरह चूज़ कर सकते हैं। Then calculate इसके ऊपर क्लिक कर आप यहाँ पर अपने मैच्योरिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, तो ये टूल यहाँ पर कुछ इस तरीके से वर्क कर रहा है। तो इसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर अपनी खुद की टूल वेबसाइट बनाने वाले हैं। तो अगेन हम DeepSeek के ऊपर जाएंगे। अब हमें यहाँ पर कुछ स्टेप से प्रॉम्प्ट डालना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर प्रॉम्प्ट लिखा है, तो मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, I am not a developer and coder but I want to create a online web tool which is, और यहाँ पर मैंने अपना कीवर्ड डाल दिया है। मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, L I C maturity calculator. So give me H T M L code for this type of tool so I can host this codes on Blogger. यहाँ पर आपको ये लाइन जरूर यूज़ करनी है कि मैं इस वेबसाइट को blogger के ऊपर होस्ट करना चाहता हूँ ताकि इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर ये आपको कोड बना कर दे। अगर आप अपनी वेबसाइट को वर्डप्रेस के ऊपर होस्ट करना चाहते हैं तो उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर अपने कोड्स बनवा लेना है और यहाँ पर आपको वर्डप्रेस का यूज़ कर लेना है।
उसके बाद मैंने यहाँ पर लिखा है I also want a very professional calculator with L I C theme in it and make sure it should be very user friendly and user interface must be clean and easy to understand. You, you also need to mention the process of using the calculator to the user. इस प्रकार से मैंने यहाँ पर प्रॉम्प्ट दिया है। उसके बाद DeepSeek ने यहाँ पर इस प्रॉम्प्ट को अच्छे से एनालाइज किया है और उसके बाद हमें यहाँ पर एच टी एम एल कोड बनाकर दे दिया है, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ओके, तो इस प्रकार से यहाँ पर इसने हमारी tool website का कोड बना दिया है जिसको हम blogger के ऊपर होस्ट करेंगे। अब हमें यहाँ पर ये चेक करना है कि कोड यहाँ पर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो उसके लिए हम यहाँ पर आएंगे एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा रन एच टी एम एल का, तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारी tool website कुछ इस प्रकार से यहाँ पर बनकर दिखाई देगी। ओके, आप चेक करते हैं यहाँ पर वर्क कर रहा है या नहीं वर्क कर रहा है। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर टोटल प्रीमियम पेड के अंदर दस हज़ार डाल देता हूँ एंड पॉलिसी टर्म के अंदर हम यहाँ पर दस साल डाल देते हैं एंड सपोज करो हमें यहाँ पर फाइव परसेंट का बेनिफिट मिल रहा है तो मैं यहाँ पर फाइव परसेंट डाल देता हूँ। Then calculate maturity amount इसके ऊपर क्लिक करेंगे और करीब पंद्रह हज़ार यहाँ पर हमारा अमाउंट आ रहा है। ओके, तो टूल यहाँ पर वर्क कर रहा है। तो इसी टूल को हम यहाँ पर क्या करेंगे, वेबसाइट के अंदर चेंज करेंगे और blogger के ऊपर होस्ट करेंगे। यहाँ पर इसने आपको प्रोसेस बताया किस प्रकार से आप यहाँ पर अपने कोड को होस्ट कर सकते हैं और कैसे कैलकुलेटर यहाँ पर वर्क करता है, सब कुछ यहाँ पर इसने आपको बताया। ओके, तो इस तरीके से आप यहाँ पर इसके यूज़र जो यहाँ पर इसका यूज़ करने का प्रोसेस उसको भी आप अपनी वेबसाइट के अंदर डाल सकते हैं। ओके, तो पहले मैं यहाँ से कोड को कॉपी कर लूँगा। उसके बाद आपको जाना blogger के ऊपर एंड यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट के लिए एक न्यू वेबसाइट क्रिएट करना है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, न्यू ब्लॉग इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर मैं डाल दूंगा L I C maturity calculator. इस प्रकार से मैं यहाँ पर इसका नाम डाल देता हूँ कैलकुलेटर। ओके, तो L I C maturity calculator मैंने यहाँ पर ब्लॉग का नाम डाल दिया है। नेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक कर दिया है। अब आपको यहाँ पर अपना यू आर एल सेलेक्ट करना है, तो मैं यहाँ पर L I C maturity cal A I इस प्रकार से मैं यहाँ पर इसका यू आर एल सेलेक्ट कर लेता हूँ। Then save इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो हमारी वेबसाइट यहाँ पर क्या हो जाएगी, बनकर रेडी हो जाएगी। अब आपको अपनी वेबसाइट के अंदर अपने टूल को होस्ट करना है, तो इस केस में हम यहाँ पर आएंगे, पोस्ट इसके ऊपर क्लिक करेंगे, then new post इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर आना है, एच टी एम एल व्यू इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपने कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको अगेन यहाँ पर आना है, कंपोज व्यू इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अगर मैं यहाँ पर एच टी एम एल व्यू के ऊपर क्लिक कर देता हूँ पहले। ओके, एंड उसके बाद हम यहाँ पर क्या कर देंगे, इसको हम यहाँ पर पब्लिश कर देंगे। पर उससे पहले मैं यहाँ पर इसका नाम डाल देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ L I C मैच्योरिटी कैलकुलेटर। ओके, इस प्रकार से यहाँ पर मैंने इसका टाइटल डाल दिया है एंड परमा लिंक के अंदर भी यहाँ पर ऑटोमेटिकली इसको ये फैच कर लेगा। ओके, उसके बाद यहाँ पर आपको आना है, पब्लिश इसके ऊपर क्लिक करना है, कंफर्म इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ओके, तो हमारे यहाँ पर क्या हो चुकी है, टूल वेबसाइट यहाँ पर पब्लिश हो चुकी है। अब मैं यहाँ पर देखूंगा कि हमारी वेबसाइट यहाँ पर कैसे दिखाई दे रही है। तो मैं व्यू ब्लॉग इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। जैसा हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये वाला पेज आएगा। अब मैं रीड मोर इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा और हमारी वेबसाइट कुछ इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई दे रही है। ठीक है, तो सिंपल वेबसाइट हमें यहाँ पर नज़र आ रही है। ओके, बट मुझे इसको थोड़ा सा और अच्छे से मतलब बनाना है। मीन्स मुझे यहाँ पर क्या करना है, इसका बैकग्राउंड वगैरह को भी अच्छे से आ, सेट कर लेना है। ठीक है, तो वो भी मैं यहाँ पर करना चाह रहा हूँ। तो मैं इसका थीम वगैरह चेंज कर देता हूँ। तो मैं थीम इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ से आप किसी भी एक प्रोफेशनल थीम को चूज़ कर सकते हैं। ओके, जो भी आपको थीम पसंद आ रही है उसको आपको चूज़ कर लेना है। तो यहाँ से मैं कोई सिंपल सी थीम चूज़ कर लेता हूँ। ओके, जो यहाँ पर मेरी वेबसाइट को और भी प्रोफेशनल बना दे। ओके, तो यहाँ से मैं इसको यूज़ कर लेता हूँ। नहीं, ये मुझे सही से नहीं लग रहा है। आ, इसको यूज़ करके देख लेते हैं कैसे दिखाई देता है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, अप्लाई इसके ऊपर क्लिक कर दूँगा। ओके, अगेन अब इसके ऊपर आपको आना है, यहाँ पर आपको इसको रिफ्रेश कर देना है। ओके, तो थीम आपकी यहाँ पर बदल चुकी है। अब मैं रीड मोर इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड हमारी वेबसाइट कुछ इस प्रकार से यहाँ पर इस तरीके से दिखाई दे रही है। ओके, तो यहाँ पर हमारी क्या बन चुकी है, टूल वेबसाइट क्रिएट हो चुकी है। मैं अगेन यहाँ पर चेक कर लेता हूँ वर्क कर रही है कि नहीं कर रही है। यहाँ पर मैंने पचास हज़ार डाल दिए हैं, यहाँ पर मैं बीस डाल देता हूँ एंड यहाँ पर मैं फाइव परसेंट डाल देता हूँ। कैलकुलेट इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो टूल वेबसाइट यहाँ पर वर्क कर रही है। अब इसके अंदर हमें कंटेंट को भी ऐड करना है ताकि हमारी वेबसाइट क्या करे, गूगल के ऊपर रैंक कर जाए। तो मैं अगेन इसके ऊपर क्लिक करूँगा, इसको मैं यहाँ पर ओपन कर लूँगा। ओके, एंड मैं कंपोज व्यू इसके ऊपर क्लिक करूँगा। अब मैं थोड़ा सा कंटेंट भी यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ। तो ये हमारा यहाँ पर कंटेंट था नहीं, ये वाला पार्ट how calculator works, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा इस तरीके से एंड इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से यहाँ तक कॉपी कर लूँगा इसको इस तरीके से। ओके, अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ पर इसको मैं कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। अब मैं यहाँ पर H T M L view check करूँगा तो इस प्रकार से यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है। ठीक है, यहाँ पर इस प्रकार से यहाँ पर बन चुका है। कंपोज व्यू इसके ऊपर क्लिक कर देंगे एंड यहाँ पर अगेन हम अपडेट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब हम यहाँ पर चेक करेंगे कि हमारी टूल वेबसाइट कैसे दिखाई दे रही है। तो अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, इसको मैं यहाँ पर रिफ्रेश कर दूंगा एंड you can see इस प्रकार से ये वेबसाइट यहाँ पर बन गई। ओके, तो यहाँ पर जो हमने कंटेंट ऐड किया था ना वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है एंड यहाँ पर ये हमारी वेबसाइट इस प्रकार से बन गई है। ओके, ठीक है, अगर आप इसको और भी अच्छे से बनाना चाहते हैं तो और अच्छे से आपको यहाँ पर इसको सेट वगैरह कर लेना है। ठीक है ना, जैसे मैं एच टी एम एल व्यू इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा एंड इसको हम और भी अच्छे से यहाँ पर सेट वगैरह कर सकते हैं। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसको नीचे कर देता हूँ ओके, एंड अपडेट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अगेन हम यहाँ पर चेक करेंगे कैसे दिखाई देगा। ठीक है, तो ये इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ठीक है, सही से हमारी वेबसाइट यहाँ पर बन गई है एंड ये इस प्रकार से यहाँ पर ये विजुलाइज हो रहा है। ठीक है, तो हमारी यहाँ पर टूल वेबसाइट तो बनकर रेडी हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, हमें अपनी वेबसाइट को मोनेटाइज करना है। ठीक है, तो मोनेटाइज करने के लिए हम यहाँ पर किसी भी एड नेटवर्क का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप मोनोटैग का यूज़ कर सकते हैं, गूगल एडसेंस का यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर Adsterra का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप अपनी टूल वेबसाइट को इंस्टेंटली मोनेटाइज करवाना चाहते हैं तो मैं आपको यहाँ पर रिकमेंड करूँगा कि आपको Adsterra को यूज़ कर लेना है। तो सिंपली आपको Adsterra के ऊपर चले जाना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। और अकाउंट क्रिएट करना कोई बड़ी बात नहीं है, आपको यहाँ पर अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन को फिल कर देना है और आपका अकाउंट इसके ऊपर क्रिएट हो जाएगा। जैसे ही आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट होगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर आना है, ऐड वेबसाइट इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट को ऐड कर देना है। तो यहाँ से मैं इसके लिंक को कॉपी कर लूँगा। पहले मैं यहाँ पर जाऊँगा, इसके होम पेज को पर जाऊँगा एंड यहाँ से मैं इसके लिंक को कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। यहाँ पर आपको कैटेगरी को चूज़ कर लेना है एंड यहाँ से आपको बैनर को चूज़ कर लेना है। बैनर में भी आप यहाँ पर कोई भी बैनर चूज़ कर सकते हैं। Then add इसके ऊपर क्लिक कर देना है। वेबसाइट आपके यहाँ पर ऐड हो जाएगी और 102 मिनट में आपकी वेबसाइट यहाँ पर रिफ्लेक्ट होनी स्टार्ट हो जाएगी। ओके, थोड़ा सा वेट आपको यहाँ पर करना है। पहले यहाँ पर पेंडिंग नजर आ रहा है, 102 मिनट का वेट आपको यहाँ पर करना है और वेबसाइट आपके यहाँ पर क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएगी। उसके बाद आपको अपनी वेबसाइट के लिए एड यूनिट क्रिएट कर लेना है। तो पहले मैं अगेन रिफ्रेश करके देख लेता हूँ, चेक करता हूँ वेबसाइट यहाँ पर ऐड हुई है या नहीं हुई है। उसके बाद हम यहाँ पर अपनी एड यूनिट को क्रिएट कर लेंगे और एड यूनिट क्रिएट करने कोई बड़ी बात नहीं, उस केस में आपको यहाँ पर आना है, एड यूनिट इसके ऊपर क्लिक करना है। ओके, अब जिस भी टाइप की ऐड आप यहाँ पर जनरेट करना चाहते हैं आपको उसको चूज़ कर लेना है, बैनर टाइप चूज़ करना है, क्रिएट इसके ऊपर क्लिक करना है, एड यूनिट आपकी क्रिएट हो जाएगी। ओके, दो चार मिनट का यहाँ पर वेट कर लेते हैं और चेक करते हैं वेबसाइट यहाँ पर अभी तक ऐड हुई है या नहीं हुई है। ओके, तो अगेन मैं यहाँ पर चेक करता हूँ और वेबसाइट अभी भी यहाँ पर पेंडिंग दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर मैं किसी और वेबसाइट का एग्जांपल लेकर आपको ऐड यूनिट लगाना सिखा देता हूँ। तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा, बैनर इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ से हम इस बैनर को चूज़ कर लेंगे, क्रिएट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। ओके, तो यहाँ पर हम गोट इट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद क्या होगा, कुछ ही सेकंड्स में आपके यहाँ पर एड यूनिट क्रिएट हो जाएगी। ओके, यहाँ पर ये भी अप्रूव हो चुका है, ठीक है ना। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ से ये वाली एड यूनिट भी एक्टिव हो चुकी है। तो यहाँ से मैं गेट कोड इसके ऊपर क्लिक करूँगा, कॉपी कोड इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको इसके ऊपर आना है। अब आपको यहाँ पर अपनी एड यूनिट को ऐड कर देना है। तो उस केस में आपको यहाँ पर आना है, एच टी एम एल व्यू इसके ऊपर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर मुझे अपनी एड यूनिट को ऐड करना है। तो यहाँ पर मैं इसको कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा, देन अपडेट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे।
अब हम यहाँ पर चेक करेंगे कि हमारी ऐड यहाँ पर दिखाई दे रही है या नहीं दिखाई दे रही है। तो अगेन मैं कंपोज व्यू इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। अगेन हम इसके ऊपर जाएंगे एंड इसको हम यहाँ पर क्या कर देंगे, रिफ्रेश कर देंगे, रीड मोर इसके ऊपर क्लिक कर देंगे एंड यहाँ पर चेक करेंगे कि हमारी ऐड वगैरह यहाँ पर ऐड हुई कि नहीं हुई है। ओके, तो यहाँ पर आपको गैप दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर हमारी ऐड वगैरह शो होगी, तो यहीं पर हमारी ऐड क्या हो जाएगी, शो हो जाएगी। ओके, तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको अपनी ऐड वगैरह को ऐड कर लेना है ताकि आप यहाँ पर क्या कर सकें, आप अपनी वेबसाइट के माध्यम से अर्निंग स्टार्ट कर सकें। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर अपना tool website क्रिएट कर लेना है। ओके, एंड उसको आपको Adsterra के माध्यम से मोनेटाइज कर लेना है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, लास्ट स्टेप में आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक लेके आना है, क्योंकि स्टार्टिंग में आपकी वेबसाइट जल्दी से गूगल पर रैंक नहीं करेगी। तो गूगल के ऊपर रैंक करवाने के लिए आपको यहाँ पर एक से लेकर दो महीने तक का वेट करना पड़ेगा। साथ में आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर बैकलिंक्स भी बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको अपनी वेबसाइट को Free Traffic सोर्स के ऊपर शेयर करना है ताकि आपकी वेबसाइट पर बैकलिंक भी बन जाए, साथ में आपकी वेबसाइट के ऊपर इनिशियल ट्रैफिक भी आ जाए। और Free Traffic प्राप्त करने के लिए आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट के ऊपर जाना है। बहुत सारी Free Traffic की वीडियोस आपको मिल जाएगी, मीन्स Free Traffic की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, उन वीडियोस को देख लेना है। उसके ऊपर अपनी वेबसाइट को प्रमोट करना है, वेबसाइट के ऊपर इनिशियल ट्रैफिक लेके आना है ताकि आप अपनी वेबसाइट के माध्यम से अर्निंग स्टार्ट कर सकें। तो कुछ इस प्रकार से आप यहाँ पर एक tool website क्रिएट कर सकते हैं और उसको मोनेटाइज कर कर आप यहाँ पर अच्छी खासी इनकम जनरेट कर सकते हैं। I hope आपको आज का मेथड समझ आया होगा कैसे आपको tool website क्रिएट करना है वो भी आपको समझना होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।